Diabetes जो है ये आपको इस तरीके से लेना पड़ेगा कि अगर ये आपको हो गई है तो जैसे आपकी इसके साथ शादी हो गई है, ये आपकी पत्नी की तरह है। आपको जीवन तो इसके साथ काटना पड़ेगा और इसको समझना पड़ेगा, और अगर आप इसको समझ के काटेंगे तो ज़िंदगी शांति वाली हो जाएगी, अच्छी हो जाएगी, बिना कॉम्प्लिकेशंस के हो जाएगी। तो इसलिए मेरे ये वीडियोस बनाता हूँ जिससे आपको समझ आए कि Diabetes क्या है और इसके लिए आप जो दवाई ले रहे हैं क्या वो आपके लिए ठीक है कि नहीं है। अगर आप एक Diabetes के पेशेंट हैं और अपने डॉक्टर के पास जाते हैं तो आप नोट करेंगे कि वो आपके डायग्नोसिस में Diabetes तो लिखते ही हैं और काफ़ी ज़्यादा पेशेंट्स में Diabetes के साथ ब्लड प्रेशर भी होता है और जो दवाइयाँ होती हैं वो कई हो जाती हैं। जनरली एक दवा नहीं दी जाती, एक से ज़्यादा दवाइयाँ दी जाती हैं जिससे कि Diabetes कंट्रोल हो। इस मामले में मैं Diabetes को ब्लड प्रेशर के जैसी बीमारी से कंपेयर करूँगा और इवन टीबी से कंपेयर करूँगा। टीबी के मरीज़ भी एक दवाई नहीं लेते, कम से कम तीन या चार दवाई लेते हैं शुरू में, बाद में कम होती जाती हैं और दो दवाई पे तो चलते हैं। टीबी और Diabetes में फ़र्क यह है कि टीबी के मरीज़ जो हैं वो तो दवा लेकर छः महीने नौ महीने में मुक्त हो जाते हैं, Diabetes के मरीज़ को ज़िंदगी भर दवा लेनी पड़ती है। तो Diabetes के इलाज में आपको समझना बहुत ज़रूरी है कि दवाइयाँ जो दी जा रही हैं वो क्यों दी जा रही हैं, क्योंकि एक जनरल पेशेंट के दिमाग में होता है वो डॉक्टर अच्छा है जिसने उसकी शुगर कंट्रोल अच्छी कर दी, पर क्या आपको मालूम है कि कुछ दवाइयाँ शुगर तो बहुत अच्छा कंट्रोल करती हैं बट बाद में कॉम्प्लिकेशन ज़्यादा ला सकती हैं, इंसुलिन पे जल्दी आना पड़ सकता है, वज़न जल्दी बढ़ जाता है। तो आपका इंटरेस्ट होना चाहिए कि आपकी सेहत ठीक रहे और आप अपने डॉक्टर को इस बात से जज नहीं करें कि आपका शुगर किसने ज़्यादा अच्छा कंट्रोल किया है। उदाहरण के तौर पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि एक ग्रुप ऑफ मेडिसिन है ग्लिटाजोन्स, जिनमें आजकल केवल एक ही दवा चलती है, पायोग्लिटाजोन। अगर वो पंद्रह मिलीग्राम की गोली आप दिन में तीन बार लेंगे तो सस्ती दवा से आपकी शुगर बहुत अच्छी कंट्रोल हो जाएगी, लेकिन छः महीने एक साल के अंदर चार से पाँच किलो वेट बढ़ जाएगा। कुछ और कुछ स्टडीज़ बताती हैं कि उससे ब्लैडर के कैंसर जानवरों में, माइस में तो होता ही है दस साल यूज़ करने के बाद, और ह्यूमन स्टडीज़ भी कुछ साल पहले साउथ इंडिया से रिपोर्ट हुई थी कि जो वो लोग ले रहे थे उनमें से कोई दस से पंद्रह पेशेंट को ब्लैडर का कैंसर हो गया था। और ये दवा जो नॉन करप्ट कंट्रीज हैं जैसे स्कैंडिनेवियन कंट्रीज है वहाँ बैंड है, अमेरिका में भी ये ब्लैक बॉक्स वार्निंग में मिलती है, बट इंडिया में ये मिलती है। और मैं तो इसको एज एंड रिजल्ट पे देता हूँ, जबकि पेशेंट को इंसुलिन लेने से बहुत रिलक्टेंस होती है और सेवन पॉइंट फाइव मिलीग्राम देता हूँ मैक्सिमम डोज।
बट इसको कई डॉक्टर मैंने देखा है प्रिस्क्रिप्शन में पंद्रह मिलीग्राम तीन बार तक दे रहे होते हैं। तो मेरा कहने का मतलब है कि आपका इंटरेस्ट ये होना चाहिए कि Diabetes अच्छी कंट्रोल किस दवा से की जा रही है। जैसे मैं अपने पुराने वीडियोस में आपको बता चुका हूँ, Diabetes को कंट्रोल करने के लिए जो दवाइयाँ मार्केट में अवेलेबल हैं, कुछ तो इंसुलिन का सिक्रीशन बढ़ाती हैं, चाहे आप खाओ या ना खाओ बढ़ता है, जैसे कि सल्फोनाइल यूरिया में। कुछ जब आप खाना खाते हैं तो इंसुलिन का सिक्रीशन बढ़ाती हैं, जैसे ग्लिप्टिन होती हैं, विल्डा ग्लिप्टिन, सीता ग्लिप्टिन वगैरह। कुछ होती हैं जो एक्स्ट्रा शुगर को यूरिन में ही निकाल देती हैं, जो आजकल ऑलमोस्ट नंबर वन दवाइयाँ बनती जा रही हैं। कुछ दवाइयाँ ऐसी होती हैं जो इंसुलिन का जो बॉडी में सिक्रीशन होता है उसका इफ़ेक्ट बढ़ाती है। तो आपका डॉक्टर आपको कौन सी दवा देते हैं ये डिपेंड करता है उनकी knowledge पर और आपके उनके ऊपर विश्वास पर। तो आपका इंटरेस्ट ये होना चाहिए कि आपका कंट्रोल शुगर का तो हो ही, लेकिन आपको कोई साइड इफ़ेक्ट ना आए। मेरा ये वीडियो बनाने का यही मतलब था। इंसुलिन छोड़कर यही चार मेन ग्रुप की दवाइयाँ होती हैं। और जैसे आप किसी लेडी को, अपने हाउसवाइफ को सब्ज़ी ला के दें, प्याज दें, टमाटर दें, मसाले दें और कहीं सब्ज़ी बनाएं, तो उसका टेस्ट अलग आएगा। और आप अपने किसी और मित्र को, मित्र की वाइफ को सब्ज़ी बनाने को दें, उसका टेस्ट कुछ अलग आएगा। दो कुक्स का सेम मसालों और सब्ज़ी में टेस्ट फ़र्क हो सकता है। उसी तरीके से दो डॉक्टर्स का सेम दवाइयों में रिज़ल्ट डिफरेंट हो सकता है। अब ये बात तो हो गई Diabetes की दवाइयों के ऊपर में, जिसके ऊपर मैं फिर डिटेल में वीडियो बना के बताऊंगा। मेरा बेसिक मकसद आज बना, बनाने का ये था वीडियो कि आप नोट करेंगे कि पेशेंट को जो दवाइयाँ दी जाती हैं उनमें ये चार ग्रुप छोड़कर कुछ दवाइयाँ ऐसी होती हैं जैसे पेशेंट कहता है मुझे ताकत की दवा दे दो और साथ में कोई बी कॉम्प्लेक्स लिख दिया जाता है। तो क्या इस बी कॉम्प्लेक्स की ज़रूरत होती है? इसमें आंसर है कि जो मेटफॉर्मिन दवा होती है वो यूज़, उसको मेटाबोलाइज करने में बी ट्वेल्व विटामिन यूज़ होता है, तो उसके लिए चाहे ये हमारे खाने से पूरा हो जाता है लेकिन वेजिटेरियन डाइट में कई बार नहीं होता, तो B complex group of vitamin जिसमें बी ट्वेल्व हो तो वो पेशेंट को डेफिनेटली फ़ायदा कर सकता है साइंटिफिकली। फिर बात आ जाती है statins की। ये एक बड़ा कंट्रोवर्शियल सब्जेक्ट है। statins वो दवाइयाँ होती हैं जो कि कोलेस्ट्रॉल वगैरह को कम करती हैं। आजकल ज़माना जो है मार्केटिंग का है। बीच में ऐसा आया कि statin जो है पानी में डाल दी जाए ताकि हर आदमी पानी पीता है और उसके कोलेस्ट्रॉल वगैरह कम हो कि हार्ट अटैक कम हो। पर statins क्या इतनी सेफ हैं? ये एक मेजर सवाल है, इसके ऊपर शुरू से कंट्रोवर्सी रही है। क्योंकि अगर मैं आपको statins के साइड इफ़ेक्ट बताऊंगा, पहली बात है statins किन डायबिटिक्स में दी जाती हैं जिनमें ये इंडिकेटेड है, जैसे पेशेंट को हार्ट अटैक रह चुका है, ब्रेन अटैक रह चुका है, फैमिली हिस्ट्री है, और कार्डिक पेशेंट है और उसके साथ उसका कोलेस्ट्रॉल हाई रहता है, लिपिड प्रोफाइल डिरेंज है, तो वहाँ तो statin दो कि, मगर क्या बिना रिस्क फैक्टर के एक 35-40 साल के पर्सन को जिसको कोई रिस्क फैक्टर नहीं, कोई हार्ट की प्रॉब्लम नहीं, क्या उसको statin देना उचित है? मैं इसके बारे में आपसे बात करना चाहता था। मेरे ख्याल से ये उचित नहीं है। इंटरनेशनली statins को हर पेशेंट को दे देना डायबिटिक में ठीक नहीं है, क्योंकि statins के अगर मैं आपको साइड इफ़ेक्ट बताऊंगा तो आप थोड़ा परेशान से हो जाएंगे। ये कुछ स्टडीज़ कहती हैं, चाहे अब इसके बारे में ज़्यादा बात नहीं की जाती, आज से 10-15 साल पहले आया था कि ये डिमेंशिया ब्रेन की फंक्शनिंग को स्लो डाउन करती हैं। एल्डरली एज ग्रुप में ये अल्जीमर्स को प्रेसिपिटेट कर सकती हैं। और अमेरिका में तो ऑलमोस्ट 85 इयर्स की एज से ऊपर चाहे हार्ट के रिस्क फैक्टर हों, statins को अवॉइड किया जाता है। 70 से 75 में ये दिया जाता है एज ग्रुप में। फिर statin से स्लीप डिस्टर्बेंस आती है, डिजीनेस आती है, पेट की खराबी आती है, कॉन्स्टिपेशन आती है। सबसे इम्पॉर्टेंट है जो हमने अपने प्रैक्टिस में देखा है कि पेशेंट थका थका फील करते हैं, उनको मसल एक्स होती हैं। मेरे कुलीग को चलते हुए टेंडन में, एड़ी के टेंडन में दर्द होता था और दुनिया भर का इलाज ले लिया, आराम नहीं आया, कोई डायग्नोज नहीं कर पाया, बस अल्टीमेटली ये निकला कि ये दर्द statin से था। इसको टेंडोसाइनोवाइटिस कहते हैं। तो statin से इस तरीके के साइड इफ़ेक्ट आ जाते हैं और आपको मसल डैमेज तो नहीं हो रहा, उसके लिए सीपी कर, सीपी के एक टेस्ट होता है वो कराना ज़रूरी हो जाता है। ये लिवर के एंजाइम्स को बढ़ा सकते हैं, इसलिए जो पेशेंट statin ले रहे होते हैं उनको चाहिए कि वो अपने लिवर के enzyme S G O T P T हर छः महीने में कराते रहें। और अगर ये रेज हो या पेशेंट को जॉन्डिस हो तब तो ये दवा देनी ही नहीं चाहिए। अब मैं एक और आपको बड़ा इंटरेस्टिंग साइड इफ़ेक्ट बताऊंगा कि statin से एक जुपिटर ट्रायल था, उसमें ये नोन है और अदरवाइज ऑल्सो statin जो है वो Diabetes को प्रेसिपिटेट कर देते हैं। अब आयरनी ये है सिचुएशन की कि Diabetes के पेशेंट में दी जा रही होती हैं। अब एक पेशेंट डायबिटिक है और वो दवा ले रहा है Diabetes के साथ में statin ले रहा है, धीरे धीरे उसके Diabetes स्टेटस वर्सन हो रहा है because of statin, तो आप कभी जज ही नहीं कर पाएंगे कि वो statin से हो रहा है या उम्र के तकाजे से हो रहा है। तो statin का यूज़ डायबिटिक पेशेंट में बहुत सोच के करना चाहिए और जब क्लियर कट इंडिकेशन हो, वही इंडिकेशन जैसे मैंने आपको पहले बताई थी। और एक और बात है, देखा गया है कि जो statin यूज़ करते हैं उनमें कैटरेक्ट 27% तक एक स्टडी में आया था, ज़्यादा देखा जाता है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो लोग statin ले रहे हैं बुजुर्ग या 60 प्लस के, उनमें कैटरेक्ट डेवलप हो रहा है और वो डायबिटिक भी हैं, तो कोई बड़ी बात नहीं कि statin उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। और मैं ये नहीं कहूँगा कि statin को मत दीजिए, लेकिन statins को वहीं यूज़ करिए जहाँ ये रियली इंडिकेटेड है। और इसके साथ statin के बारे में मैं आपको और बस इतना ही मैं बताना चाहूँगा। एक Diabetes ज़्यादा बढ़ा देते हैं, मसल डैमेज ज़्यादा करते हैं, शरीर में दर्द होता है, कैटरेक्ट प्रेसिपिटेट कर सकते हैं। हाँ, एक बात और मेरे दिमाग में आ रही थी जो बड़ी इंटरेस्टिंग है कि Diabetes में तीन मेजर ट्रायल हुए हैं। एक यूके पीडीएस हुआ है, एक एडवांस रिकॉर्ड ट्रायल हुए हैं उसके बाद, और एक वीएडीटी ट्रायल हुआ है। इसमें कोई 4000 वेटरन्स थे जिनमें मैक्सिमम मेन थे और चार लेडीज़ थी। और इस ट्रायल में देखा गया कि जो मेन वेसल्स हैं, एओर्टा है, उसमें कैल्सिफिकेशन बढ़ गई और कोरोनरी आर्टरीज में, हार्ट के वेसल्स में भी कैल्सिफिकेशन बढ़ गई, जो risk factor for heart attacks होता है। तो इनडायरेक्टली statin देने से हार्ट अटैक का इंस्टेंस उनमें बढ़ गया। मगर ये देखा गया और ये आर्गुमेंट दिया गया कि statin से हार्ट अटैक इतने कम होते हैं कि जो ये कैल्सिफिकेशन है, ये वाला रिस्क ये फोरगो कर लेते हैं। लेकिन ये तभी करते हैं अगर पेशेंट में ऑलरेडी रिस्क हो, अगर कोलेस्ट्रॉल बहुत हाई हो, जैसे मैंने पहले कहा, पेशेंट को पहले हार्ट अटैक रह चुका हो, ब्रेन अटैक रह चुका हो, फैमिली हिस्ट्री बहुत स्ट्रांग हो, सीडेंट्री लाइफस्टाइल हो, आफ्टर स्टेंटिंग, इन सब में statin दिया जाना चाहिए। लेकिन ब्लैंकेट यूज़ ऑफ statins एक यंगर एज ग्रुप में डायबिटिक में देना उचित नहीं है। वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, अगले एक दो वीडियो में मैं आपको इसके साथ जो हम डिस्प्रिन देते हैं, इकोस्प्रिन या जो हम एस्प्रिन देते हैं, वो कितनी देनी काम चाहिए और किस तरीके से देने चाहिए, इसके बारे में बात करूंगा। तो आज के लिए बस इतना ही। आप सबका मेरे साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद। अगर आपको इस तरह के अपडेट को सीखने को देते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक माइंडेड पीपल में शेयर कर दीजिए। आप सबका मेरे साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद।